ये मेरे पास रियलमी सी पैंतीस फ़ोन है। देखिए इसमें ये ब्लिंक हो रहा है, इसका डिस्प्ले लाइट ब्लिंक हो रहा है। देखिए रियलमी सी पैंतीस फ़ोन है, सी थर्टी फाइव। तो इसमें ये ब्लिंक हो रहा है, ये अपडेट करने के बाद। कस्टमर कह रहा है कि यहाँ अपडेट करने के बाद इस तरह का दिक्कत आ गया है और इसमें डिस्प्ले फोल्डर भी चेंज हुआ है, इसमें कॉपी डिस्प्ले लगा हुआ है और ये अपडेट करने के बाद ये दिक्कत आया है। तो इसे मैं इसका प्रॉब्लम सोल्व करके दिखाऊंगा। तो अभी मैं इसका वर्जन दिखा दे रहा हूँ, इसमें कौन सा वर्जन इस समय इंस्टॉल है। देखिए तेरह एफ इकसठ है इसमें, देखिए तेरह एफ इकसठ। तो इसका मैं अभी इसका सॉल्यूशन हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन करके दिखाऊंगा, वीडियो कंप्लीट देखना। ये अपडेट करने के बाद इसका लाइट ये ब्लिंक हो रहा है, ये लगातार ब्लिंक ही हो रहा है। इसे फॉर्मेट करेंगे, फॉर्मेट कर देंगे तब भी ये ब्लिंक होगा। इसका इसे मैं फॉर्मेट करके भी देख चुका हूँ, ये फॉर्मेट करने के बाद भी ब्लिंक हो रहा है ये, और दूसरा डिस्प्ले लगाने के बाद भी ये ब्लिंक हो रहा है। तो इसका लाइट ब्लिंक हो रहा है। तो इसका हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन देने वाला हूँ, वीडियो कंप्लीट देखना। देखिए मेरे पास एक फाइल है, मैं डाउनलोड किया हूँ इसका प्लस फाइल, इसमें एफ वन एफ उनसठ है ये, और फ़ोन में जो इंस्टॉल है एफ इकसठ है उसमें। तो अभी मैं एफ उनसठ डाउनलोड किया हूँ, तो यही फाइल मैं इसमें इंस्टॉल करके दिखाऊंगा और इस इसे पूरा देखना है। ये हंड्रेड देखिए, फिर एफ इकसठ है और मेरे पास मैं अभी डाउनलोड किया हूँ एफ उनसठ। तो अभी मैं इसमें इंस्टॉल करूँगा यू एम टी यू एम टी से, यू एम टी के एस पी डी टूल से। इसमें S S P D C P U लगा हुआ है। तो ये जो मेरे पास ये यू एम टी का एस पी डी टूल है, तो उसी से मैं फ्लैश करूँगा, उस फाइल को इंस्टॉल करूँगा। इसमें इसमें एफ इकसठ लगा हुआ है। देखिए फ्लैश में जाना है, उसके बाद में ओ पैक फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे डेस्कटॉप पे रखा हूँ। देखिए रियलमी सी पैंतीस है, फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद ये मेरे पास यू एम टी का टूल है, ये यू एम टी का एस पी डी टूल है, इससे एस पी डी फ़ोन फ्लैश हो जाता है। तो फाइल सेलेक्ट करने के बाद फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेना है। ये अपडेट करने के बाद इस तरह का दिक्कत आया है। इसमें फोल्डर चेंज भी है, ये कंपनी का फोल्डर नहीं इसमें लगा हुआ है, इसमें कॉपी डिस्प्ले लगा हुआ है। तो देखिए अभी मैं इसे पावर ऑफ कर दिया हूँ। करने के बाद ये फ्लैश वाले पे ओके कर देना है, फ्लैश फ़ोन। तो देखिए इसमें ये कह रहा है पावर ऑफ करके volume plus and minus button दबाकर केबल लगा देना है। दोनों प्लस माइनस दबाकर केबल को लगा देना तो ये कनेक्ट हो जाएगा। तो ये बिलिंग के ब्लिंकिंग वाला प्रॉब्लम है, ये सोल्व हो जाएगा। ये जो मेरे पास टूल है ये एस पी डी का, ये बहुत अच्छा टूल है ये। इससे ऑल एस पी डी का फ़ोन फ्लैश कर सकते हैं। कोई भी S P D phone, S P D C P वाला फ़ोन रहे तो उससे उसे फ्लैश कर सकते हैं, आसानी से फ्लैश हो जाता है ये पूरा कंप्लीट। हाँ, केबल अच्छा वाला यूज करना है, कोई अच्छा के वाला केबल यूज करना है तो ये हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा जो ब्लिंक हो रहा है। अगर फोल्डर चेंज करेंगे तब भी नहीं ये सही होगा। आपको कुछ भी नहीं करना है, इसमें कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है। इस तरह का अगर दिक्कत आता है तो आपको वर्जन चेक कर लेना है। वर्जन जहाँ तक होगा तो यही वर्जन होगा उसमें भी। अगर इस तरह का दिक्कत आ रहा है ब्लिंकिंग प्रॉब्लम का तो आपको कुछ नहीं करना। मैं इसका इस फाइल का लिंक दे दूँगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या तो फिर कमेंट में पिन कर दूँगा, वहाँ से देख लेना। तो ये हंड्रेड परसेंट प्लस हो जाएगा। देखिए मेरे फ़ोन में कुछ डाटा केबल इसका पोर्ट में दिक्कत था जैक में, तो एक बार कट गया था, तो मैं दोबारा से कनेक्ट करके फ्लैश कर रहा हूँ। इसलिए फ़ोन को नीचे रख दिया हूँ क्योंकि वो खड़ा करने में पोर्ट, पोर्ट में दिक्कत था, थोड़ा ढीला था पोर्ट, तो इसलिए ये डिस्कनेक्ट हो गया था। इसलिए मैं फ़ोन को नीचे रख दिया हूँ ताकि हिले ना। अब इसे पूरा कंप्लीट होने देना है। ये पाँच से छः मिनट लगेगा, छः मिनट कुछ सेकंड लगेगा इसे प्लस होने में। ये कंप्लीट फ्लैश हो जाएगा। उसके बाद में मैं कंप्लीट फ्लैश होने के बाद भी दिखाऊंगा इसका ब्लिंकिंग प्रॉब्लम सही हुआ कि नहीं हुआ। वीडियो को कंप्लीट देखना, ये हंड्रेड परसेंट सोल्व हो जाएगा। अगर इस तरह का दिक्कत आता है तो आपको कुछ भी नहीं छेड़छाड़ करना है, कुछ भी नहीं बोर्ड में छेड़छाड़ करना है, ना ही उसे खोलना है। ये ऊपर से सही हो जाएगा। सिर्फ आपको फाइल डाउनलोड करना है, उसके बाद में उसे फ्लैश कर देना है, तो ये सही हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। अगर खोल कर फोल्डर चेंज करेंगे तो भी नहीं सही होगा। ये सिर्फ इसमें अपडेट में दिक्कत आया है ये। अब पता नहीं ओरिजिनल डिस्प्ले जिसमें लगा होगा उसमें भी दिक्कत आता है या, या कॉपी वाला डिस्प्ले में आता है। जो मेरे पास दो फ़ोन आया था उसमें कॉपी डिस्प्ले लगा था, यही प्रॉब्लम आया था। मैं इसे फ्लैश करने के बाद ये सही हो गया है।
अगर किसी के पास एफ इकसठ वाला वर्जन अगर है, अगर ओरिजिनल डिस्प्ले लगा हुआ है तो उसे चेक कर सकते हैं और देखकर कमेंट कर देना कि मतलब इसमें दिक्कत आ रहा है या नहीं आ रहा है, या कॉपी वाला डिस्प्ले में आ रहा है दिक्कत इस तरह का, तो कमेंट कर देना। देखिए ये फ्लैश हो गया है कंप्लीट, अभी ये ऑन हो रहा है। तो ऑन होने में चार से पाँच मिनट लगेगा, तो मैं थोड़ा स्पीड कर दे रहा हूँ ताकि वीडियो लंबा ना हो। और इसे मैं पूरा ओपन करके दिखाऊंगा, इसका वर्जन भी दिखाऊंगा कि पहले कौन सा वर्जन था और दोबारा अब कौन सा वर्जन हो गया इसमें, और ये सही भी हो जाएगा। देखिए पहले ब्लिंक कर रहा था लेकिन अब ये सही हो गया है। तो मैं इसका सेटअप पे पूरा कंप्लीट करके दिखा दे रहा हूँ। अगर एफ आर पी रहेगा तो भी रिमूव हो जाएगा फ्लैश करने के बाद। देखिए ये पहले ब्लिंक हो रहा था, अब ये ब्लिंकिंग प्रॉब्लम ख़त्म हो गया है। देखिए एक सेकंड आधा सेकंड में ब्लिंक हो रहा था, तो अब ये ख़त्म हो गया ब्लिंकिंग प्रॉब्लम। तो ये सॉफ्टवेयर से हंड्रेड परसेंट सॉफ्टवेयर से था। तो मैं इसका वर्जन फिर से दिखा दे रहा हूँ। देखिए डिवाइस में जाना है, वर्जन में जाना है। देखिए पहले एफ इकसठ था लेकिन अब ये एफ उनसठ हो गया है। तो इसका फाइल डाउनग्रेड कर दिया हूँ। तो फाइल को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इसे फ्रेश कर देना है। अगर फाइल नहीं मिलेगा तो कमेंट में देख लेना, पिन कर दूंगा मैं, या तो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। ये हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा और कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।